इस Lok Sabha सीट से चुनाव लड़ेंगे अखिलेश। आजमगढ़ से धर्मेंद्र यादव को टिकट देने के बाद स्थिति हुई साफ। समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष Akhilesh Yadav अब Kannauj लोकसभा सीट से चुनाव लड़ेंगे। आजमगढ़ से धर्मेंद्र यादव को टिकट देने के बाद शनिवार को स्थिति लगभग साफ हो गई। हालांकि अभी उन्होंने Kannauj सीट से चुनाव लड़ने की औपचारिक घोषणा नहीं की है। सपा ने शनिवार को अपने प्रत्याशियों की पांचवी सूची जारी कर दी। इसमें पांच Lok Sabha सीटों के प्रत्याशियों की घोषणा की गई है, जबकि मिश्रिख में उम्मीदवार बदला है। सपा ने पूर्व सांसद धर्मेंद्र यादव को आजमगढ़ लोकसभा सीट से प्रत्याशी बनाया है। चाचा शिवपाल को दी बदायूं सीट। पहले उन्हें बदायूं से उम्मीदवार बनाया गया था, किंतु बाद में वहां से चाचा शिवपाल यादव को उतार दिया गया। इसके बाद धर्मेंद्र को आजमगढ़ व Kannauj दोनों Lok Sabha सीट का प्रभारी बना दिया गया था। माना जा रहा था कि इनमें से एक सीट पर अखिलेश व दूसरी सीट पर धर्मेंद्र चुनाव लड़ेंगे। अखिलेश के आजमगढ़ लोकसभा सीट से त्यागपत्र देने के बाद हुए उपचुनाव में धर्मेंद्र ही चुनाव लड़े थे। वे भाजपा के दिनेश लाल यादव निरहुआ से मात्र आठ हजार छह सौ उन्यासी मतों से हार गए थे। इस चुनाव में बसपा के शाह आलम उर्फ गुड्डू जमाली को दो लाख छियासठ हजार दो सौ दस वोट मिले। अब गुड्डू जमाली सपा में है। अब ये माना जा रहा है कि अखिलेश Kannauj से चुनाव लड़ेंगे, क्योंकि वह पहले भी Kannauj से चुनाव लड़ने की बात कह चुके हैं। मिश्रिख सीट से मनोज कुमार राजवंशी को टिकट। पार्टी में मिश्रिख सीट से उम्मीदवार बदल दिया है। यहाँ पहले पूर्व मंत्री रामपाल राजवंशी को उम्मीदवार बनाया था, किंतु अब उनकी जगह मनोज कुमार राजवंशी को टिकट दिया गया है। गौतम बुद्ध नगर से डॉक्टर महेंद्र नागर को टिकट दिया है। गुर्जर समाज से आने वाले महेंद्र नागर अस्पताल के चेयरमैन हैं। इसके अलावा सुल्तानपुर से भीम निषाद, इटावा से जितेंद्र दोहरे और जालौन से नारायण दास अहिरवार को टिकट दिया गया है। सपा के अब तक कुल इकतालीस प्रत्याशी घोषित हो चुके हैं। इनमें तेरह दलित, बीस पिछड़े, तीन मुस्लिम, चार सामान्य व एक वैश्य बिरादरी के नेता शामिल हैं।
अपने सपनों का घर बना रहे हैं? एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.